फ्रेंड्स, आज हम आपको शेयर कर रहे हैं बिना किसी झंझट, बिना परेशानी के बहुत ही मज़ेदार साबूदाने से बनी Vrat Recipe. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये इतने टेस्टी लगते हैं ना कि एक बार आप इसे बना लेंगे तो आप इसे बिना व्रत के भी बना करके खाएँगे। तो इस नवरात्रि आप सब इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले hello friends, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए जान लेते हैं आज की Vrat Recipe के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए पहले हम साबूदाने को गर्म करेंगे, इसे भूनना नहीं है और जितना आप बनाना चाहें उस हिसाब से आप ले लीजिए साबूदाने को और एक पैन के अंदर डाल करके गैस पर रख दीजिए और इस तरह से हिलाते हुए इसे थोड़ा सा हम गर्म कर लेंगे। इसे भूनना नहीं है, थोड़ा सा गर्म कर लेंगे ना तो इसे पीसने में आसानी हो जाती है। अगर आप गर्म नहीं करेंगे तो पीसने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो उसे ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया और यहाँ पर मैंने सामा का चावल लिया हुआ है, जिसे तेनी के भी चावल हम लोग बोलते हैं। वो बहुत बारीक बारीक होता है और इसको मैंने धो करके छन्नी में छान करके रख दिया है और थोड़ा सा इसका पानी अच्छे से निकल जाएगा। तो इसे हम साइड में रख देते हैं और पहले साबूदाने को ठंडा करके इसे हम पीस लेते हैं, नहीं तो जार हमारा गीला गीला सा हो जाएगा, इसलिए पहले हम साबूदाने को पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने साबूदाने को पीस लिया है और ये बारीक हो गया है बहुत ही जल्दी। इसे एक बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है और इसको हम साइड में रखेंगे और जो हमने चावल भिगा करके रखा था उसको आप पीस लेंगे। तो देखिए ये ज़्यादा मतलब सूखा अच्छे से नहीं है, थोड़ा सा गीला है। अगर आप सुखा लेते हैं तो और भी आसानी होगी आपको पीसने में। और उसी तरह से मैंने इसे ले लिया और पीस लिया है और उसी साबूदाने में मैंने इसको डाल दिया है। जितना मैंने चावल लिया था वो सारे चावल को पीस ली हूँ और पीस के इसमें डाल दी हूँ। आपको ये दरदरा सा लग रहा होगा, लेकिन ये बारीक हो गया है, महीन हो गया है। सिर्फ ये गीला है इसलिए ये चिपका चिपका सा दिख रहा है। तो आप सुखा के उसे थोड़ा सा भरभरा करके पीस लेंगे तो ये आटे के जैसे दिखेगा, अच्छा दिखेगा, लेकिन ये गीला है और बारीक हो गया है, ऐसे भी हम बना सकते हैं। अब उसी जार को हम लेंगे और उसमें डालेंगे धनिया के पत्ती। आप अपने हिसाब से डालें कितना आपको चटनी बनाना है। उसमें हरी मिर्च डालेंगे दो, अपने तीखे के अनुसार डाल लीजिए। और इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे और एक से दो टुकड़ा हम यहाँ पर डालेंगे अदरक। तो आप यहाँ पर जो भी व्रत में आपको लगता है कि खा सकते हैं तो वो मसाले यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मैं डालूंगी आलू। तो दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने बारीक कर लिया है, काट लिया है, छील करके धो करके। अब इसे हमें पीस लेना है। तो बारीक हम इसे पीस लेंगे चटनी के जैसे। और इसी आटे के अंदर जो हमने साबूदाना और चावल के आटे को पीस करके रखा है उसके अंदर इसे डाल देंगे। तो ये चटनी ही बन जाती है और चटनी को डाल करके इस आटे में गूँथ करके बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है ये रेसिपी। तो देखिए अब यहाँ पर हम थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। स्वाद के अनुसार पहले नमक डाल लेते हैं मिक्स करने से पहले। तो काली मिर्च नमक मैंने डाल लिया है और ये नमक नमक देखिए सेंधा नमक है, संधा मैं बोल रही हूँ, सेंधा नमक, व्रत वाला नमक जो बोलते हैं उसी को हमने लिया है, नॉर्मल नमक नहीं है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक बेटर के जैसे इसे घोल करके हमें रेडी कर लेना है। तो ये पानी अभी सोखेगा, चावल भी और साबूदाना भी। तो यहाँ पर हम और पानी ऐड करेंगे। उसी कटोरी से मैंने दो कटोरी डाल करके इसे मिक्स कर लिया है। अब इसके अंदर बारीक कटा हुआ मैं धनिया डाल रही हूँ और थोड़ा सा और मैं पानी डालूँगी क्योंकि अभी काफ़ी ये गाढ़ा दिख रहा है। तो मैं बेटर आपको बताऊँगी किस तरह का होना। आप थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसे घोल लीजिएगा। मैंने पानी के यहाँ पर कोई मेजरमेंट नहीं लिया है, मुझे जैसा लगा तो थोड़ा-थोड़ा करके मैंने ऐड कर लिया है और इस तरह का मैंने बेटर बना करके रेडी कर लिया है। अब मैं लूँगी एक पैन और उसके अंदर डालेंगे घी और इस तरह से पैन को हम ग्रीस कर लेंगे। आप स्पून से ग्रीस करें या स्पेचुला से, या ब्रश है तो ब्रश से भी ग्रीस कर सकते हैं। मेरे पास जो रहता है उसी को मैं फटाफट से यूज़ कर लेती हूँ। अब इस तरह से हम कलछी से डालेंगे बेटर को पैन के अंदर और थोड़ा सा इसे हम फैला लेंगे। ये बेटर इससे थोड़ा सा और पतला भी रखेंगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन थोड़ा सा इसे पकाने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा गाढ़ा रखा है। अब इस तरह से हम इसे ढक करके अच्छे से दोनों तरफ से पका लेंगे। तो एक तरफ से ये पक चुका है, अब इसे निकाल लेंगे। उसके बाद फिर से थोड़ा सा हम इसके अंदर घी डालेंगे और फिर से मतलब घी से ग्रीस कर लेना है। ऐसे डालेंगे तो घी पिघल के पूरा फैल जाएगा पैन के अंदर। और फैलने के बाद फिर से इसे इस तरह से हम पलट देंगे और एक तरफ से ये सीख चुका है, दूसरे तरफ से इसे सेक लेंगे। तो इसे ज़्यादा आपको गोल्डन या ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, ये पक चुका है, बस थोड़ा सा कलर इसका चेंज हुआ है। तो आप जैसा पसंद करते हैं खाना, ज़्यादा गोल्डन मतलब क्रिस्पी या नॉर्मल इस तरह से, तो आप उस तरह से इसे सेक करके बना के रेडी कर सकते हैं। बट ये रेडी हो चुका है। इस तरह से दबाते हुए स्पेचुला से हम इसे पका लेंगे। और देखिए उलाटने का मैं बता देती हूँ, जब मैंने पलटा तो इस तरह से जो भी स्पेचुला आपको आपके पास है ना, वो चौड़ा रहेगा तो इसे पलटने में दिक्कत नहीं होगी, बहुत ही आसानी से पलट जाएगा। नहीं तो पतला लेंगे तो ये बीच से टूट भी सकता है। तो एक मैंने यहाँ पर रेडी कर लिया है। सेम प्रोसेस है, उसी तरह से मैंने पैन के अंदर घी डाला और घी डाल कर के इस तरह से बैटर डाल के हम इसे फैला लेंगे और इसी तरह से और भी रोटियाँ मैं बना करके रेडी कर लूँगी। इसे रोटी भी बोल सकते हैं, चीला भी आप बोल सकते हैं। तो चीले के जैसे हम बना रहे हैं और रोटी के जैसे ये बन जाएगा तो इसे भी खा, खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। आप जो भी बोल जो भी बोलना चाहें बोल सकते हैं।
और इस तरह से बना करके फिर से हम इसमें घी डालेंगे, इस तरह से फैला लेंगे और दूसरे तरह से इस, इसको भी इसको भी हम सेक लेंगे। तो दोनों तरफ़ से अच्छे से इसे सेक लेना है और सेक के हम निकाल लेंगे। तो देखिए सीख चुका है दोनों तरफ़ से अच्छे से, थोड़ा सी इसे दबाते हुए सेक लेना है। और देखिए ये रे, रेडी हो चुका है। मैं आपको दो दिखा रही हूँ और इसी तरह से जितना भी मेरे पास बेटर है उसका मैं इसी तरह से चीला बना करके रेडी कर लूँगी। और मैंने बना करके सारा रेडी कर लिया है और चलिए इसे सर्व करते हैं। तो देखिए मैंने इसे प्लेट में डाल दिया है और एक और एक मैं ऊपर से डाल रही हूँ। और इसे आप दही के साथ सर्व कर सकते हैं, मीठी दही के साथ या सेंधा नमक डाल करके, या आप इसके साथ आलू की सब्ज़ी भी व्रत वाली बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर बनाया नहीं क्योंकि मेरा भी व्रत चल रहा है फ्रेंड्स और थोड़ा मुश्किल हो रही है, तो मैंने यहाँ दही के साथ ही इसे सर्व किया है। और इस रेसिपी को जो लोग अन्न खाते होंगे एक टाइम, वही लोग इसे बना करके खाएँगे। जो फलाहार है इसे इस तरह से ना बनाएँ, सिर्फ साबूदाना और आलू से वो लोग इस तरह से चीला बना सकते हैं जो लोग फलाहार हैं। और जो लोग वन टाइम खाते होंगे उनके लिए ये है, वो चावल मिक्स करके बना सकते हैं, वरना चावल के स्किप करके भी हम साबूदाने से और आलू से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारी रेसिपी बन करके रेडी हो गई है। अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मैं आप लोगों से फिर मिलती हूँ इसी तरह के और भी नई नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.